तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं MSc Medical Microbiology Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं MSc Medical Microbiology Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमएससी का मतलब होता है मास्टर ऑफ साइंस और एमएससी माइक्रोबायोलॉजी का जो कोर्स है, जय कोर्स एक पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो जय कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं। MSc Medical Microbiology का कोर्स वो होता है जिसमें स्टूडेंट्स को माइक्रोऑर्गेनिज्म्स जैसे कि बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगी एक्सेट्रा की स्टडी के बारे में आपको सिखाया जाता है। यह कोर्स स्टूडेंट्स को एडवांस्ड लेवल पर माइक्रोबायोलॉजी, इम्यूनोलॉजी और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के जो कंसेप्ट्स होते हैं वो भी स्टूडेंट्स को सिखाता है, जिसमें जो स्टूडेंट्स होते हैं वो मेडिकल फील्ड में रिसर्च, डायग्नोसिस या ट्रीटमेंट में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और साथ ही इस कोर्स के माध्यम से आपको रिसर्च वर्क भी आपको काफ़ी अच्छे से सिखाया जाता है। और अगर दोस्तों आप मेडिकल माइक्रोबायोलॉजी की फील्ड में और आगे अगर आप स्टडी करना चाहते हो तब तो आपके लिए MSc Medical Microbiology का जो कोर्स है, जय कोर्स आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको BSc Medical Microbiology से पास करनी पड़ेगी। और आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको 50% मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी, तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। और साथ में दोस्तों मैं आपको जे भी बताना चाहता हूं कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का और जो कॉलेजेस का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग वो कुछ डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जो जॉब है वो आपको मिल सकती है। तो दोस्तों आप लैब टेक्नीशियन बन सकते हो, आप रिसर्च एसोसिएट बन सकते हो, आप माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो टीचिंग की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसे अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप bacteriology, immunology, mycology, industrial microbiology, food microbiology, medical microbiology, computer applications etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ के और जो कॉलेजेस के सिलेबस के हिसाब से जह जो सब्जेक्ट हैं वो कुछ डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैंने MSc Medical Microbiology Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।